गीता अ अठारह के श्लोक नंबर बासठ में भगवान स्वयं कह रहे हैं कि अर्जुन उस परमेश्वर की शरण में जा जिसकी कृपा से परम शांति व शाश्वत स्थान अर्थात सतलोक को प्राप्त होगा। वो परमेश्वर कौन है, कहाँ है, कैसा है, जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन।
कंठी माला और मृगछाला सिर पे जटा रखावे हैं, ढोलक ताल झालरी पीटे यो तो नारी री गावे हैं। <laughs> ये माता का जागरण करेंगे या बेंजू बेंजू बांध कर फिर गीत गावेंगे, शब्द गावेंगे, ये कोई भक्ति है? अपने आत्मा हमने भक्ति का पता ही नहीं था। अब जैसे ये दास शुरू प्रारंभ में जब भक्ति मार्ग पर लगा तो इस यथार्थ भक्ति का प्रकाश नहीं था गरीबदास जी के पंथ में। वाणी शब्द वो बहुत गाया करते थे और जहाँ भी गाने ये सत्संग का आयोजन होता था तो वहाँ पांच चार अच्छे चुने हुए गायक लाए जाते थे जिनकी आवाज़ सुरीली हो। तो फिर पहले एक शुरू होता था, फिर कहते थे ना भाई ये तू सुना, आपकी आवाज़ कुछ बहुत बढ़िया है, फिर उसको लगाते। अरे भले आदमियों, अब अकल काम अब करे जो भगवान ने दया बख्शी। अब जैसे किसी ने किसी को जाकर बता दिया कि भाई तेरे घर में चोरी होगी, अब जब सामने वाले ने भांग नहीं पी रखी होगी, शराब नहीं पी रखी होगी, तो एकदम चिंतित होगा और तुरंत या तो घर की तरफ चल लेगा और जाके उसको देखेगा वह कितना नुकसान हो गया। और जय उसने शराब पी रखी होगी तो वो क्या कहेगा ये भी फिर बता क्या कहा। और दूसरा उसे कैसा शराबी है वो ने क्या बताऊं क्या क्या, आपके चोरी हो गई। हाँ कहा यो बहुत बढ़िया बोला भाई, इसकी आवाज बड़ी सुरीली है, आपके चोरी हो गई। और फिर वो भी कहता आपके चोरी हो गई। तो वो दोनों शराबी हैं। तो अब जैसे जब दास देखा करता था वो भी गा रहे हैं कि अनमोल जीवन तुम्हारा नष्ट हो रहा है, परमात्मा की वाणी गा रहे हैं, सतनाम बिना और सतगुरु बिना मोक्ष नहीं। सुनने वाले भी गेल गा रहे हैं, गुरु बिना मोक्ष नहीं, सतनाम बिना मुक्ति नहीं, और सतनाम किसी के पास नहीं। वो तो ऐसे हैं जैसे एक बार किसी ने कोई तोता पकड़ दिया, तोता। उस तोते को बेचने जा रहा था पिंजरे में लेकर। एक भक्त संत साधु मिला, उसने देखा कि ये पक्षी जंगल में घूमने वाला है और ये कैद हो गया। तोते की आयु बहुत लंबी होती है, मनुष्य से भी ज्यादा होती है, और ये सारी उम्र कैद रहेगा, क्यों ना इसको मुक्त करा दूं। उसने उस बेचने, तोता बेचने वाले से पूछा भी इसका मूल्य बता, कितने में बेचता। उसने कहा पांच रुपये लूंगा पिंजरे समेत। अगले भाई पांच रुपये ले और दे दे। अब उस तोते को लेकर वो महात्मा घर ले आया अपने कुटिया में, और उससे कहा कि भाई तोता तू कैसे फंसा बच्चा। तोते ने बताया जी शिकारी आया था, उसने जंगल में दाने डाल दिए, जाल बिछा रखा था, मैंने देखा नहीं, मैं लालच में आकर वो दाने खाने के लिए आ गया और मैं फंस गया। तो गुरुजी उस संत ने कहा कि भाई यदि मैं तुझे छोड़ दूं तो फिर तो ये गलती नहीं करेगा। अगना जी कभी नहीं, कत्ते नहीं करूं। तो सुन ले, तै भी सुन ले, और आप वहां जाकर सारे तेरे साथियों ने भी बता दिए क्या के लिए एक मूल मंत्र बताता हूं। अब बताओ भाई, पारधी आवेगा शिकारी, जाल डालेगा, दाने डालेगा, हम दाने नहीं खाएंगे तो फंसेंगे नहीं। बोला जी ठीक है। उसको दस बीस दिन खूब वो रटवा दिया, तोता ठीक बोलने लग गया। अब जा भाई, जाते ही सबने सिखा दिए। कहा जी जाते सबने सिखाऊंगा। अब तोता छोड़ दिया और साथी रिश्तेदार इकट्ठे हुए भी कैसे बचा कि एक साधु संत ने दया कर दी भाई मेरे पे, और एक मुझे अजब फार्मूला दे दिया, आगे आपा फिर मार खावांगे नहीं। एक ऐसी मूल मंत्र बताया, तुम भी सुन लो। शिकारी आवेगा और दाने डालेगा, जाल बिछावेगा, हम दाने नहीं खाएंगे तो हम फंसेंगे नहीं। हाँ भाई, रोज आरती करें वृक्ष पर बैठ के, सारे शाम और दिन में ये घोट लिया, उन्हें गायत्री मंत्र बना लिया। एक दिन शिकारी वहां पहुंचा, उसने देखा तोते तो भाई किसी ने शिक्षा दे दी इनको, ये तो बोल रहे हैं कि शिकारी आवेगा, दाने डालेगा, जाल बिछावेगा, हम खाओगे नहीं तो हम फंसेंगे नहीं। उसने सोचा यहाँ कोई फायदा नहीं मेरा आने का, चल दूसरे साइड में जाता हूँ। फिर भी सोचा चल इतनी दूर आया हूँ, कोई एक आधा ना समझ फंस भी सकता है, इतने रोटी राटी खाऊं, इतना जाल बिछा के देख लेता हूँ। उसने दाने डालकर जाल बिछा के बैठ गया एक वृक्ष के नीचे। इतने में जब वो देखा उन तोतों ने अच्छे पड़े हैं मोटे मोटे दाने खाने के, तो सबसे पहले वो आया जो उन्हें शिक्षा दिया था, अब भूख लग रही है चलो भाई आ गया माल, और फटाफट वहां पहुंच गए और सारे देखा देखी उसके चेले भी उसके अंदर जाल में। उस शिकारी ने सोचा है तो मूर्ख है, बांडे बांडे थे न ज्ञान कुछ नहीं। उन्होंने पकड़ के जाल खींच ली सारे जाल के अंदर। अब जाल में बंद हो रहे हैं तब भी वो यही गीत गा रहे हैं, पर दिया होगा जाल डालेगा, हम दाने नहीं खाओगे तो हम फंसेंगे नहीं। <laughs> अब वो शिकारी उस जाल को उठा के कंधे पर डालकर चल पड़ा पीछे। वो अब सारे तोते पीछे फिर भी यही गीत गा रहे हैं, शिकारी आवेगा जाल डालेगा और दाने डालेंगे, दाने नहीं खाएंगे तो फंसेंगे नहीं। अब उधर से वो रास्ते में शिकारी को वो गुरु फिर मिल गया, वो संत। उसने देखा ये गायत्री मंत्र तो मेरा ला पढ़ रहे हैं, ये क्यों चक्कर पड़ा भाई सारा। उसने देखा को हो ये तो बेटी के बाप गांव गांव थे, इस बार असर नहीं करा इन्होंने। अब उस, उस संत ने ऐसे ताली बजाई, क्योंकि जब वो तोता घना बोला करता, जब वो पकड़ रखा था पिंजरे में और उस, उसको सिखाया करता था, वो डटा नहीं डटे था। जब उसने ताली बजाकर वो क्या करता वो गुरुजी, तो उसने वो ताली ऐसे थैली बजाई, उसने देखा वो कोड वर्ड, आगे तो गुरुजी खड़े हैं। उसने देखा सचमुच, तो गुरुजी ने कहा ऐसे संकेत किया कि ऐसे कर लो, मुर्दे जैसा स्वरूप बना लो। तो उस तोते ने आंखें पलट ली जैसे मर गया। तो चेले भी देखम देखा करें थे जैसे वो करे, तो सारा ने ऐसे कर लिया। अब शिकारी ने सोचा है तो सारे मर गए भाई बेटी के बाप। तो उसने सारे पटक दिए उड़े, भाई क्यों बोझ मरता जाऊं इतनी दूरी, तो सारे इनकी तो आंखें पलट गई। शिकारी चला गया। जब गुरुजी आए निकम्यो, ये बातें कहने सुन की नहीं, ये कर पाड़न की है। तो पुण्यात्मा दास भेजा आपको संकेत बता रहा है कि गीत गान के नहीं, यू काम करने का है। बैरागी सन्यासी सेवड़े तन पर छार लगावे हैं, पांचों नार पच्चीसों लड़के ये धुंधु धार मचावे हैं। कंठी माला और मृगछाला सिर पे जटा रखावे हैं, और ढोलक ताल झालरी पीटो ता नारी री गावे हैं। तन के योगी मन के भोगी गुल्लर पेट पड़ावे हैं, गुज बीरज का मरम न जाना ये भद्दर भेख बनावे हैं। करवा और कोपी न लिए जो बनखंड गुफा बनावे हैं, खुदा कुत्ती घट में दूती फिर गृह द्वारे आवे हैं। अब क्या बताते हैं कि घर त्याग कर जंगल में जाकर बैठ गए।
देखो, परमात्मा के लिए हम भटक रहे हैं, हम रह नहीं सकते जब तक मालिक नहीं मिलेगा। हमारी ये प्यास बुझ नहीं सकती, क्योंकि हम ऐसे सुख स्थान को छोड़कर इस कंगाल लोक में आ गए, यहाँ कोई वस्तु पूरी नहीं है। तो उसके लिए हम युगों से भटक रहे हैं, लेकिन साधना ठीक ना मिलने से हमारे वो बलिदान भी व्यर्थ गए। घर छोड़ना कोई छोटी बात नहीं है, बच्चों को त्यागना, लेकिन परमात्मा के लिए और प्रेरणा पाकर किसी संत साधु से घर भी त्याग दिया। अब जंगल में जाकर बैठ गया। अब बैठ तो गया, लेकिन भूख लगेगी, एक दिन रोक लेगा भूख ने, दो दिन रोक लेगा, फिर कहाँ आना पड़ेगा? गृहस्थी के द्वार पर आना पड़ेगा और रोटी उससे भिक्षा लेकर फिर जंगल में जाएगा, वहां खावेगा, फिर सर्दी लगेगी, कुटिया बनावेगा वर्षा से बचने के लिए, क्योंकि वैसे भक्ति हो नहीं सकती। कभी ओले गिर जा और कभी धूप सतावे, कभी वर्षा में भीग जा, तो उसके लिए एक झोपड़ी भी डालनी पड़ी। रोटी खाने के लिए कोई थोड़े बहुत पात्र भी इकट्ठे करने पड़े, कोई गिलास कटोरा थाली। तो परमात्मा कहते हैं कि डेरे डंडे खुश रहो, ये खुसरे लेने मोक्ष, दरु प्रहलाद पार हो गए फिर गृहस्थी में क्या दोष। केले की कोपीन है जो, केले की कोपीन है जो फूल पान फल खाही, नर का मुख नहीं देखते जो बस्ती निकट ना जाही। वो जंगल के रोज हैं जो मनुष्यों बिद के जाही, निस्तिन फरो उजाड़ मैनू परमात्मा पावे नाही। कहते वो तो जंगल के रोज है नील गाय, आदमियां देख को भाग जाओ जंगल में, अकम बस्ती के निकट नहीं जाते, फूल पत्ते खाकर गुजारा करते हैं और तन पर केवल केले की कोपीन यानी केले के पत्ते को गुप्तांग पर रखते हैं, इतने बैरागी हैं। परमात्मा कहते हैं भक्ति यदि सच्चा नाम, सतनाम और सारनाम कंप्लीट कोर्स नहीं मिला तो कितना आडंबर कर ले, मोक्ष नहीं। और मोक्ष के लिए परमात्मा ने उदाहरण दिया कि स्वयं एक झोपड़ी बनाकर रहे, एक गृहस्थ आचार निर्वाह करके दिखाया कि परमात्मा ऐसे मिलेगा। अपना समय पर जो मालिक देता उसमें विश्वास करो, भक्ति करो और अपने जहां सुविधाजनक है उसमें रहो एज एज it is. अब इन बाहर जाने के बाद आप देखते हो इनमें भांग पीण की बीमारी लग गए साधु संतों में। क्यों लगती है? क्योंकि घर त्याग कर चले गए भगवान के लिए प्रेरणा पा करके। अब जो गुरुजी हैं उनको मालूम है कि नया नया आया है, पाँच दस महीने दो महीने में इसको घर की याद सतावेगी, इसलिए उसको आदि कर देते हैं सुल्फा पैण की, भांग प्याण का, क्या यू यहाँ पड़ा रहेगा तेरे पास, ना तू भाग ना जा। और भांग पी के भक्ति हुआ करे कदे, बकवादों के काम है ये। अन्यों का साधु संत तन्यू पिया करें, जहर पी लो ना साधु संत, अगर ये भांगे पीने ते काम चल रहा तो बकवास करें। अब परमात्मा से प्राप्त ज्ञान को कैसे बताते हैं? मैं तो दे दी है बाल में बैरे नू, मैं तो दे दिए बाल में बैरे नू, मैं तो दे दी है बाल में बैरे नू, मैं तो दे दिए बाल में बैरे नू। अब ये आत्मा रो रही है। गरीबदास साहब जी उसको कैसे चित्रार्थ कर रहे हैं। ये आत्मा अब रो रही है कि इस मन के साथ मेरा संयोग जोड़ दिया जो केवल उल्टे काम में प्रसन्न रहता है और सही काम में ये दिक्कत पैदा करता है। अब जैसे आप फिल्म देखते थे पहले, अब तक नहीं देखते, फिल्म देखते थे तो तीन तीन घंटे तक बैठे रहने, आंख पाड़े। और पहले वीसीआर ला कर तीन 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 फिल्म नौ नौ घंटे सारी सारी रात देखे जाते, नो ऑब्जेक्शन। क्यों मन तो बकवाद चाह है कि ये कर्म फोड़ ले किसी तरह अपना टाइम पास करके मनुष्य जीवन का और निकल जाए कि इसमें तो फिर देखो इसने गधा कुत्ता बना के छोड़ देगा। तो यहाँ आत्मा कहती है कि ये और भक्ति करे, मन यूं चाह है भक्ति करे तो नकली करे। आप देखते हो दास भी जाया करता, देखा करता था, जाता भी था कि जहां हम जाते थे, सालासर जाते थे या कहीं और देखा करते थे, तो भगत श्रद्धालु पेट पलनियां चलकर जाते थे। अब कावड़ लेने जाते हैं, पैरों में छाले गिर जाते हैं, कितने कठिन प्रयत्न करते हैं परमात्मा के लिए। अब साधना ठीक ना होने से तो, तो पाप इकट्ठे करे सारे। और अब इसको सत भक्ति जब मिलती है तो एक मंत्र की माला करण में इसका मन कटे है, मन का न सोचा फिर देखूंगा फिर देखूंगा, और वह डले डोन में कती ना नो कहा फिर जाऊंगा। तो उल्टे काम इस पर कितने करवा लो, अच्छे काम में यो उल्टा चले। सत साधना जब इसको मिलती है तो आनाकानी करता है। अब पहले आपको जो ज्ञान प्राप्त था, कोई सोमवार का व्रत रखता था और उसको कोई कह दे कि शुक्रवार का बहुत बढ़िया व्रत हो, वो भी साथ कर लेता शुरू। और अब कोई ये कहे कि ये सब बकवाद छोड़ दो, देखो ये प्रमाण गीता वेद पुराणों में और परमात्मा के बताए ज्ञान में, और ये साधना कर रहे, नो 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 नो, ये थोड़ा वाक है, तुरंत नाट जाएगा, दूसरी बात सुनता नहीं।
तो क्या कहते हैं, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू। आत्मा कह रही है कि मैं तो इस मन के साथ जोड़ दी, और मन काल है, काल का एजेंट है, और आत्मा परमात्मा का अंश है। मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू। संसारी दी गल्लां चिन्ह, ये नहीं बूझे शब्द जो गहरे नू। संसारी दी गल्लां चिन्ह, नहीं बूझे शब्द जो गहरे नू। मुर्दों से ती प्रीत लगावे न जाने सतगुरु मेरे नू। मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दिए बालम बैरे नू। श्वेत छतर सिर मुकुट बिराजे, देखत ना उस चेहरे नू। गरीबदास जी कह रहे हैं मैं देख रहा हूं भगवान को, सिर पर मुकुट है, श्वेत छतर है दाता के ऊपर। श्वेत छतर सिर मुकुट विराजे, देखत ना उस चेहरे नू। ऊंची थड़ियां ये खेती बोवे, भूल गए निज डेरे नू। ऊंची थड़ियां खेती बोवे, ये भूल गए निज डेरे नू। मैं तो दे दी, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू। ये संसार समझदा नाही, कहंदा श्याम दोपहरे नू। ये संसार समझदा नाही, कहंदा श्याम दोपहरे नू। गरीब दास ये वक्त जात है, रोवोगे इस पैरे नू। गरीब दास ये वक्त जात है, रोवोगे इस पैरे नू। मैं तो दे दी, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू, मैं तो दे दी है बालम बैरे नू। एक भगत बता रहा था, जैसे ये कहते हैं ना, संसारी दी गल्लां चिन्ह ना बुझे शब्द जो गहरे नू, यानी गूढ़ ज्ञान को सुनना भी पसंद नहीं कर रहा। और आम आदमी कोई कह दे उसने मान ले, और कोई कह दे चल सालासर चलेंगे, चल भाई कब चलना है, और कोई कह दे वैष्णो देवी चलेगा, कहाँ तैयार चलेंगे, <laughs> वहां टिंडे लेने जाओगा बता।
कोई विचार नहीं करते। और जब ज्ञान बताते हैं कि ये नहीं देखो ये प्रमाण है, ये दास छह छह प्रमाण देता है एक पॉइंट को क्लियर करने के लिए, और इतना देखकर भी जो नहीं मानते तो वो मन से, मन के प्रेशर के अंदर है। उसी इसीलिए परमात्मा हमें बताना चाहते हैं कि मैं तो दे दी बालम बैरे नू। अब जैसे एक भगत बता रहा था कि मैं अपने साथी ने, घना मित्र था मेरा, जब ये सत्संग मैंने सुना, ज्ञान लिया, नाम लिया, मैं सत्संग में आने लगा, तो मैंने उसको कहा कि अभी सत्संग में चलेगा मेरे साथ, कि न अभी फिर देखूंगा, अभी टाइम को नहीं, अब समय नहीं है, फिर देखूंगा। नाट सका नहीं था क्यों, दोस्ती थी। तो इतने में मैं थोड़ा सा आगे चला, चलो भाई फिर बताएंगे इसको। थोड़ी सी दूरी पर कोई एक कोई अन्य को कह रहा था कि उस गांव में रागनी कंपटीशन होगा। वो मेरा मित्र उनके पास जाके खड़ा खड़ा हो गया, अरे कौन से गांव में कहाँ है बताइए। <laughs> रात में वहां धक्के खाने चला गया और तीन दिन में आया वो रागनी कंपटीशन सुनने के लिए। वह तो फट दे स्वीकार कर ली, मैंने बताया उसके लिए समय नहीं था। एक भगत था, वो बता रहा था कि एक, एक उपदेशी ले लिया उसने, और उसने फिर अपने मित्र को समझाना, ये प्रत्येक की कर्तव्य बनता है कि मैं अपने मित्र को, अपने जो भी जो मेरी बात को सुन सकता उसको समझाऊं। तो उसके पास जाके कहने लगा कि भाई सत्संग में चलो, ज्ञान समझाया काफी। तो वो कहने लगा भाई मेरे पास टाइम नहीं, फिर देखूंगा। चलो फिर दोस्त कुछ दिन के बाद वो फिर गया, जब सत्संग नेक्स्ट समय आया सत्संग का निकट सी, तो उसने कहा भी चलोगे सत्संग में? उसने कहा भी मुझे फुर्सत नहीं, फिर देखूंगा। फुर्सत माने समय नहीं, देसी भाषा में फुर्सत कहे। उसने दो चार बार कहा, क्योंकि फर्ज बनता है प्रत्येक व्यक्ति का जब ज्ञान समझ में आ जा रह रह कर समझावे। तो बार बार कहता रहा अभी तू घना पीछे मत पड़े, मुझे अभी फुर्सत नहीं है, थोड़ा सा बच्चे सियाने हो जा और फिर मैं तेरे साथ चला करूंगा। अब कुछ दिनों के बाद उसकी हार्ट अटैक से मृत्यु होगी। मित्र था, उस शोक में जाना गया, उसका जो अर्थी लेकर अंतिम संस्कार करने के लिए जा रहे थे। लोग बोल रहे थे राम नाम सत्य है, सत्य बोले गत है, और वो कह रहा था आज भाई ने फुर्सत है। और कह रहे थे राम नाम सत्य है, वो कह रहा था आज भाई ने फुर्सत है। तो दूसरे उसके और व्यक्ति कह रहे थे तू ठीक बोल, के कहें के सोचेंगे ये घर के, हक मैं ठीक का बोलूं हूं।
तो पुण्यात्माओं, तो यहाँ क्या बता रहे हैं कि संसारी दी गल्ला चिन्ह नहीं बूझे शब्द जो गहरे नो, ये मुर्दों सेती प्रीत लगावे न जाने सतगुरु मेरे। अब मुर्दों सेती प्रीत कैसे लगावे? कि बाबा था, गांव में रहता था, मर गया, उसकी समाधि बना दी, सारा गांव माथा टेके हुआ, वो खाक देगा। अब, अब जैसे कोई वैद्य है, कोई डॉक्टर था और अच्छा जानकार वैद्य था, नाड़ी पकड़ के रोग बता देता था, दवाई जानता था, दे दिया, ठीक हो गया। और अब वो मर गया, मरने के बाद उसकी समाधि बना दी, उड़े मूर्ति भी बना लो उसकी, और फिर वहां उससे माथा टेकने जा और दवाई लेने जा, वो खाक दवाई देगा। ऐसा ही वैद्य खोजना पड़ेगा जैसा वो था। और वो वैद्य आज सतलोक आश्रम बरवाला जिला हिसार में है, इस पृथ्वी पर नहीं है। अब क्या बताते हैं, श्वेत छतर सिर मुकुट विराजे, देखत ना उस चेहरे नो। श्वेत छतर सिर मुकुट विराजे, देखत ना उस चेहरे नो। ये ऊंची थड़ियां खेती बोवे, भूल गए नज डेरे। पहले वर्षा के ऊपर निर्भर होता था सारा खेती किसानी, जब ये वाणी बोली थी परमात्मा के बच्चे गरीबदास जी ने। अब उस समय कह रहे थे कि जिसके पास डहर खेत हो, डहर होता है नीचे का, झील का खेत, ऊंचे स्थानों पर वर्षा हुआ जल भी वहां आ जाता है उस नीचे के स्थानों में। और डहर एक उपजाऊ जमीन होता है। थलियों पर तो मनमाना किले में ओवे पांच मन गेहूं बाजरा मुश्किल से जब वर्षा हो जाता है वो भी, और नीचे हो जा पचास मन किले में साठ मन। तो परमात्मा कह रहे हैं कि जिन साधनाओं को आप कर रहे हो और जिन देवताओं को, जिन भगवानों को आप इष्ट मान के पूज रहे हो, ऐसा कर रहे हो जैसे ऊंची थलियों पर खेती बो के तुम धनी बनन की इंतजार कर रहे हो, कोशिश कर रहे हो। और ये जो हम साधना बताते हैं, हम जो कबीर भगवान बताते हैं, ये समझ लो डहर है आपका, डहर वो उपजाऊ जमीन है। एक मन गेहूं डालोगे तो सत्तर मन देगा आपने। श्वेत छतर सिर मुकुट विराजे, देखत ना उस चेहरे नु। ये ऊंची थलियां खेती बोवे, भूल गए नज डेरे नु। ये संसार समझदा नाही, कहंदा श्याम दोपहरे नु।
अपने आत्माओं देखो हमारे साथ कैसा कैसा हमारे साथ बना हुआ है। अब जैसे कोई रिलेटिव है, रिश्तेदार है, और कोर्ट में चला गया, कचहरियों में आगे रिश्तेदार मिल गया, तो हम क्या करते हैं, हेलो और ठीक हो, हाथ मिलाओगे, हाँ जी ठीक ठाक सब ठीक है। <laughs> कचहरियों में ठीक ठाक का कोई ऐसे का काम नहीं, दोनों दुखी। कचहरियों में गया आदमी ठीक हो सकता है क्या? सताया हुआ या किसी ने सताया होगा, सौ चिंताएं होती हैं, आज पता नहीं गवाही की तारीख है, आज फलानी तारीख है, पता नहीं क्या होगा। परमात्मा कहते हैं आपने तो काल की भांग पी रखी है। जैसे कोई रिश्तेदार मेडिकल में कोई बच्चा बालक बीमार है, मिलने जाते हैं रिश्तेदार, हाथ मिलाओगे और ठीक ठाक, हाँ पर ठीक है सब, बाकी हो बालक का तकलीफ घनी है, फिर खाक ठीक है। <laughs> लड़का मरण हो रहा बोला वो और तो ठीक ठाक है। तो यहाँ परमात्मा कहते हैं तुम इस ठीक ठाक को समझ नहीं सके, ये ठीक क्या है यहाँ पर। अब क्या बताते हैं, जैसे एक शराब पिए पड़ा था दोपहरी में, गर्मियों का मौसम और पसीना पसीना रेत में पड़ा, और उसको कोई कह रहा है कि उठ भाई तुझे वहां वृक्ष के नीचे बैठा देता हूं, वो कहता है छोड़ दे मौज हो रही है। <laughs> तो ये हालत हमारी इस काल के लोक में, छत्तीस समस्या हमारे सामने, रात में लाओ जिन्होंने कहा ठीक ठाक है, खाक ठीक ठाक है यहाँ पर। तो कहते हैं ये संसार समझदा नाही, कहंदा श्याम दोपहर नू। जलती धूप ने नोगे मौज हो रही है, कति ठंडी हवा चल है। ये संसार समझदा नाही, कहंदा श्याम दोपहर, दोपहर की आग में नौकर सीलक सी है। गरीब दास ये वक्त जात है, रोगे इस पैरे। कि याद कर कर रोया करोगे इस मनुष्य जीवन से हाथ तो चलाएगा गलत साधना करके या बगैर साधना के। जैसे कुत्ता रोया कर रात में उसका एहसास होता है कि मेरे से गलती बन गई। मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। गीता और भागवत पढ़े नहीं बूझे शब्द ठिकाणे नू। गीता और भागवत पढ़े नहीं बूझे शब्द ठिकाणे नू। मन मथुरा दिल द्वारका नगरी, क्या फिर बरसाने नू। मैं तो दे दी, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। मैं तो जब फुरमान धनी का आवे, को राखे घर जाने नू। जब फुरमान धनी का आवे, कौन राखे घर जाने नू। जा सतगुरु का शरणा लीजे, मेटे जम तल बाणे नू। मैं तो दे दी, मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम फिरदा दाने दाने नू। उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम फिरदा दाने दाने नू। सर्व कला सतगुरु साहेब की, हरि आए हरि आने नू। सर्व कला सतगुरु साहेब की, हरि आए हरि आने नू। मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। जम किंकर का राज कठिन है, ना वो छोड़े राजा राणे नू। जम किंकर का राज कठिन है, नहीं छोड़े राजा राणे नू। या दुनिया दा जीवन झूठा तुम भूल गए मर जाने नू। या दुनिया दा जीवन झूठा भूल गए मर जाने नू। मैं तो दे दी याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। सील संतोष विवेक विचारो, दूर करो जुलमाणे नू। सील संतोष विवेक विचारो, दूर करो जुलमाणे नू। ज्ञान दा राज ध्यान दी तुरिया, कोई जाने पान रसाणे नू। मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी। महल कपाट सतगुरु ने खोले, अमी महारस खाने नू। महल कपाट सतगुरु ने खोले, अमी महारस खाने नू। गरीब दास सुन भंवर उड़ावे, गगन मंडल रम जाने नू। मैं तो दे दी है बालम याणे नू, मैं तो दे दी है बालम याणे नू। अब क्या बता रहे हैं गरीबदास जी? गीता और भागवत पढ़े ना बूझे शब्द ठिकाने नू। गीता पढ़ते हैं, भागवत की सात सात दिन कथा सुनते हैं, और उसमें क्या कथा है, शर्म आवा मन और बड़े रुचि से पढ़ा करते थे।
ऐसी बेहुदी बातें उसमें लिखी हुई हैं। सभ्य समाज में पढ़ कर सुनाने में भी उसमें करेक्टरहीनता, चरित्रहीनता आती है। और उसने पढ़े, कहते गीता पढ़े और गीता में ज्ञान क्या लिखा है कह खे का नहीं पता। गीता और भागवत पढ़े नहीं बूझ शब्द ठिकाने नु, यानी ठीक जो सत ज्ञान है उस मंत्र को ये नहीं पूछ रहे हैं। अब क्या बताते हैं, जब फुरमान धनी का आवे को रख घर जाने नु, और जा सतगुरु का शरणा ले लो जो मेटे जमतल बाणे नु, मैं तो दे दी। अब क्या बताते हैं कि जब तुम्हारा समय पूरा होगा मनुष्य जीवन, अब यम के दूत आपको लेने के लिए आएंगे। आप चाहे शिव के पुजारी हो, चाहे विष्णु के, चाहे माता दुर्गा और किसी के भी, चाहे ब्रह्म के और चाहे पर ब्रह्म के, आपको कोई नहीं रोक सकता। उस समय आपको जाना ही पड़ेगा। और यदि आप परमेश्वर कबीर जी की शरण में इस दास के माध्यम से आ जाओगे, परमात्मा उसको भगा देगा, छोड़ो अब ये मेरा बच्चा है, तुम इसमें कुछ नहीं मानते। एक आपने बहुत से भक्तों के अनुभव सुने हैं। जब यम के दूत आते हैं, एक भक्त कह रहा था जी मैं सौपन सोच रहा था रात में मेरी मृत्यु होगी। दो, दो तीन चार मैंने दिखाई दिए काले काले से, वो कहने लगे आजा मेरे साथ। दो थे वो, और हमारे साथ चल। मैं उनके साथ चल पड़ा, भाई क्या बात है, चलो कहाँ चलेंगे। बहुत ऊंचे ले गए मेरे को। फिर मुझे, मैं, मुझे, मैंने पूछा भाई कहाँ ले जा रहे हो? कि तेरी धर्मराज के पास ले जाएंगे तुझे, और फिर क्या करोगे? फिर जैसा उनका आदेश होगा वैसा करेंगे, नरक में डालना होगा नरक में डाल देंगे, और गधा कुत्ता बनाना होगा तो वहां भेज देंगे। तो उसने सोचा मैं मर गया क्या? कहने लगा हाँ मर लिया तू। तो अभी मैंने तो नाम ले रखा है, मैं तो कबीर साहब का शिष्य हूँ, गुरुजी हमें बताते रहते हैं कि काल के दूत तुम ले, ले जा नहीं सकते, तुम कैसे लाए मेरे को, मैं नहीं जाता। कहना मैं वहीं खड़ा हो गया और निकट जा लिए थे धर्मराज के दरबार के बाहर खड़े। ने बोला ना जाओ अंदर। उन गेला मैं गुट्टम गुट्टा झगड़ा होगा दोनों के साथ। तो उसने एक कहने लगा भाई पहले पूछता फाइनल कर ले कि हम इसके खाम का खस्से जावें, एक बार जा वेरीफाई करके आ दूँ। वो उसके मेरे पास एक रह गया, एक अंदर गया और उसने जाकर पूछा जी ऐसे ऐसे एक व्यक्ति को लाए हैं जैसा आपका आदेश हुआ था, और वो कहता मैं तो नाम ले रखा है और कबीर भगवान से परमात्मा का।
कहते हैं वो बैठा था दाढ़ी सी वाला बड़ा सा आदमी, नु दिखा बोला मेरे को झांकी में गए, उसने उठा के देखी वही घनी उलट सुलट करके ने बोला अरे कित लिया इसने, मन भी मरवाओगे तुम, छोड़ के आओ इसको तो वापस। तो वहीं से पटक दिया वापस, इतना ऊंचा पटक दिया बेरे मन जैसे, और मेरी घीघी बंदरी वापस आया एकदम उठा। तो काफी देर तक मेरा शरीर सथिल था, हिल टुल नहीं रहा था, पसीना शरीर में आ रहा। तब यदि ये घटना ना घटती और मैं ठीक ठाक उठ ले जाता तो शायद मैं इसको केवल सौपन मानकर भूल जाता। अब उसके बाद मेरी और ज़्यादा लगन बन गई भगवान में। तो यहाँ गरीबदास जी कहते हैं, जब फुरमान धनी का आवे को रख घर जाने नो, जा सतगुरु का शरणा लीजै जो मेटे जम तलबाणे नु। जो जम का तलबाना यानी जो आदेश आता उसको कैंसिल कर दे, भाग जाओ, ये मेरा संत मेरा भक्त है, मेरी मर्जी से ये यहाँ से जाएगा। कहते हैं ऐसे सतगुरु की शरणा लो। और वो सतगुरु, वो संत, उस परमात्मा की कृपा से दास रामपाल दास के पास वो मंत्र, वो शक्ति है भगवान की दी हुई। अब आगे क्या बताते हैं, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम फिरदा दाने दाने नु, और सर्व कला सतगुरु साहेब की हरि आए हरि आने नु। एक भक्त कह रहा था जी, अभी मुझे अब दास तो पता नहीं कितने भक्तों से मिलता है, उनकी प्रार्थना होती है। दास तो एक नौकर है, पीएन है उस परम पिता का, कबीर भगवान का। आपकी अर्जी आती है, दास का काम उसकी मेज पर रख देना है। किसकी सुनाई होती है किसकी ना होती है वो वो जाने। तो दास ने उस एक भक्त ने कहा जी मैं विदेश जाना चाहता हूँ, अमेरिका का वीजा चाहता हूँ और बन नहीं रहा, मैंने सारे प्रयत्न कर लिए। मैंने कहा बेटा विश्वास करेगा तो यहीं तरफ अमेरिका बना देंगे। तो उसका वो काम बनया नहीं इसलिए, या जैसा भी वो रह गया नहीं गया। अब दो महीने पहले वो कह रहा था जी जो आपने वचन बोले थे आज मेरा यही अमेरिका बन गया, सारे सुख हो गए, और जो प्लाट था एक वो किसी ने दबा रखा था वो भी मिल गया, काफी कीमती था। तो यहाँ परमात्मा गरीबदास जी कह रहे हैं वो पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण फिरदा दाने दाने नो, और सर्व कला सतगुरु साहिब की हरियाई हरियाणे नो, सारे सुख देगा तुम्हें, मोक्ष देगा। मैं तो दे दी है बाल मैं गूंगे नो, मैं तो दे दिए बाल मैं गूंगे नो।
जा बालम दी मैं बल बल जावा जो दान लगावे ऊंगे नु। छाड़ा मूल फूल क्या तोड़े कहाँ चढ़ावे सुंगे नु। दूध गऊ दा बच्छा पी गया फिर क्या कढ़ावे चूंगे नु। या तन देही विनस जात है बहुर आनियो भूंगे नु। या तन देही हाथ न आवे कहा करेगा रूंगे नु। नग नारायण भूल रहा है कहा परखे मोती मूंगे नु। गरीब दास यो शाखा सुख है बीज न बोया ढूंगे नु। अब ये बिल्कुल हरियाणवी लैंग्वेज में ये शब्द है गरीबदास जी का कि मैं तो दे दी बालम गूंगे नू, यानी इसको जब सही मतलब की बात होती है तो ये साथ नहीं देता, वो बकवास करें जागा, बटपट बोलें जा और मंत्र करें तो पता नहीं कहाँ कहाँ घूमने लग जाएगा। इस मन के बारे में कहा है। फिर क्या बताते हैं कि जा बालम दी बल बल जावा जो ध्यान लगावे ऊंगे नु, यानी उस जब आपका मन इतना सद जाएगा, सीधा हो जाएगा कि संसारिक झंझटों को और अनुपासना को छोड़कर और परमात्मा की तरफ, यानी ऊंगे को, इंगे और ऊंगे, इधर उधर, इधर यहाँ काल के लोक में और ऊंगे ने उधर को सतलोक में, कहते उस समय इस मन को आप उस, उस मन की मैं बलिहारी जाऊं जो उस परमात्मा की तरफ ऊंगे को ध्यान लगाता है। और गरीब दास यूं शाखा सुख बीज न बोया ढूंगे नु। ढूंगे माने गहरा बीज न बोने वाला, यानी ऊपरले मन ते जो भक्ति करता है वह कामयाब नहीं होगी जब तक हृदय में कसक बना, कसक बना के और सच्चे दिल से भक्ति नहीं करोगे तो वो तुम जो गहरा बीज बो रहे हैं उनका बीज अच्छा उगता है, और जो ऊपरे डाला वो बीज सूख जाता है, वो नष्ट हो जाता है। तो यहाँ कहते हैं गरीब दास यूं शाखा सुख है बीज ना बोया ढूंगे नो। पुणात्माओं, सौभाग्य आपका कि आपको ये अनमोल वचन सुनने को मिल रहे हैं। ये काम कहते हैं समझा है तो सिर धर पाऊं और बहुर नहीं रे ऐसा दाव। सुखदेव ने चौरासी भुगती बना पजावे खरवो, और तेरी क्या बुनियाद पराणी तो पेंडा पंथ पकड़वो।
कहते हैं सुखदेव जैसे ऋषि ने साधनाएं भी की, फिर भी यहीं भटकते रहे। और तेरी क्या बुनियाद प्राणी, छोटी मोटी साधना अनुपासना करके आप मोक्ष चाहते हो, तो पेंडा पंथ पकड़ो। कौन सा पंथ, कौन सा मार्ग? जो सतगुरु ज्ञान देता है उसको ग्रहण करो। अपने आत्माओं, परमात्मा की महिमा को समझने के लिए आपको थोड़ा सा समय की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि जब तक हम समय नहीं निकालेंगे तो कुछ भी काम नहीं कर सकते। आप बच्चों को शिक्षा के लिए भेजते हो, पंद्रह बीस बाईस वर्ष तक बच्चे को फ्री छोड़ देते हो, बेटा या बेटी को, और पैसा भी लगाते हो। किस लिए? क्योंकि आप परिचित हो इस बात से कि लड़का लड़की शिक्षित हो गया तो इसका रोजी रोटी ठीक मिल जाएगी, अच्छी बात है। और इसी प्रकार जब आपको इस बात का ज्ञान होगा कि मनुष्य जीवन किस लिए प्राप्त हुआ है, इसका मूल उद्देश्य क्या है, तो आप फिर इतना ही जोर, इतना ही समय और समर्पण इस साइड में होगे। और उधर जैसे लड़के पढ़ गए खूब, M A B A P H D C A कर लिया, और नौकरी कौन सी सबको मिलेगी, और फिर भी हम पढ़ा के छोड़ दी बच्चों को। तो कहने का भाव यह कि उसमें हानि भी हो सकती है, और फिर भी इतना हम प्रयत्न कर रहे हैं तो इसमें हानि हो ही नहीं सकती। लड़का लगो चाहे लड़की भक्ति मार्ग पर, सारे ठाठ भगवान करेगा, या जो रोटी भी देगा और उसकी रक्षा भी करेगा और मोक्ष भी मिलेगा, सदा के लिए सुख भी होगा। अब जैसे ये दास देख रहा है, छोटे छोटे बच्चों को लेकर के माताएं यहाँ पर पहुंच रही हैं इतनी गर्मी और सर्दी के अंदर, और कितनी कितनी दूर से आते हैं, ट्रेन के अंदर कितनी भीड़ होती है, सारा सात दो दो दिन लग जाते हैं, दूर से आने वालों के चौबीस पच्चीस घंटे लग जाते हैं, बीस बीस घंटे लग जाते हैं। तो ये क्यों आ रहे हैं? जैसे किसान खासकर हरियाणा क्षेत्र में हम देखा करते थे, हमारे पिताजी और अन्य गांव के लोग रात्रि के समय, जैसे आज कितनी सर्दी है, जनवरी में कितनी सर्दी होती है, और खेत में किसान का नहर से पानी का नंबर आ जाता है रात के बारह बजे, जनवरी का महीना, और शीत लहर चल रही होती है। अब हम तो कमरे बंद करके खिड़की द्वार सारे रजाई ओढ़ कर सोना पड़ता है कि ठंड ना लग जा, और किसान एक कंबल खेस ओढ़ के और खेत में पहुंच जाता रात के बारह बजे उसी शीत लहर में।
वो बिल्कुल आलस नहीं करता। और जब उसके नंबर आता है नहर से पानी लगाने का, उस कंबल खेस को भी उतार के नीचे रख देता साइड में, और जल के अंदर घुटनों पानी में बढ़कर कस्सी से वो पानी बंद करता है। अब वो किस लिए कर रहा है ऐसा काम, उसको मालूम है कि यदि आज मैं पानी सिंचाई करने नहीं गया और मेरा नंबर कट जाएगा, फिर ये नंबर मिलेगा नहीं, इतने मेरी फसल सूख जाएगी और मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे, मैं निर्धन हो जाऊंगा। क्योंकि किसान उस प्रोसेस से, उस प्रोसीजर से पूर्ण परिचित है, इसलिए वो ना ये देखता तेरा नमूनिया हो जाएगा, रात के समय ये भी नहीं देखता कोई सांप काट जाएगा, नहीं, वो काम करके छोड़ दे तो सफल हो गया। इसी प्रकार यहाँ वही आ सकते हैं जो उस किसान की तरह इतने प्रभावित हो चुके हैं और संतोष हो चुका है और उनको पूरा ज्ञान हो चुका है कि यो काम तब करना ही पड़ेगा, चाहे मरे चाहे जीवे। पर भगवान के भगत मरा नहीं करते, जिया करते हैं और सदा सुख मिला करते हैं। इसलिए कहा है कि ये संसार समझदा नहीं, कहंदा श्याम दोपहरे नू, गरीब दासी वक्त जाते रोगे इस पैरे नू। समझा है तो सिर धर पाओ और बहोर नहीं रह सकता। अपने भाई बहनों को भी समझाओ, सारे संसार में ज्ञान फैलाओ, सारा विश्व सुखी होगा, सबको मोक्ष मिलेगा। ये वो टाइम आ गया है। परम पिता परमात्मा पूर्ण ब्रह्म कबीर परमेश्वर जी की असीम कृपा से आज हम सबको ये सत्संग सुनने को मिला। बहुत ही पुण्यकर्मी प्राणी को मनुष्य शरीर प्राप्त होता है। उससे भी पुण्यकर्मी प्राणी वो है जो सत्संग प्राप्त कर लेता है। पुण्यात्माओं, परमात्मा की आप विशेष प्रियात्मा हो जो सत्संग सुन रहे हैं। सत्संग में आने से हमें ज्ञान होता है कि हमारा जन्म हुआ किस लिए, हमारा जन्म हुआ तो मृत्यु क्यों हो रही है। हम सारा जीवन जिन भी वस्तुओं को कलेक्ट करने में लगा देते हैं, कोई मकान बनाया है, कहीं कोई कार खरीदी है, कितने कोई मोटरसाइकिल ली है और अन्य बहुत सा सामान हम इकट्ठा करते हैं और फिर हम तुरंत मर जाते हैं, मृत्यु हो जाती है।
हम सारा जीवन यही सोचते रहते हैं कि ये घर मेरा है, ये परिवार मेरा है, ये पुत्र मेरा है या बेटी मेरी है, ये कार मेरी है या कोठी मेरी है। मृत्यु के तुरंत बाद इस शरीर का अंतिम संस्कार कर दिया जाता है और जीव का पता नहीं वो कहाँ चला जाता है। तो ये हमारा कहाँ था, ये हमारा कैसे हुआ? प्रत्येक प्राणी को ये ज्ञान है कि मृत्यु बहुत बुरी चीज है और सभी मृत्यु से डरते हैं और मृत्यु कंपलसरी। तो ये ऐसा क्यों हो रहा हमारे साथ कि हम मृत्यु से डरते हैं? अपने शरीर की रक्षा के लिए हम अपने प्रॉपर्टी को भी बेच करके ट्रीटमेंट पर लगाना उचित समझते हैं ताकि हमारा जीवन बना रहे। और सब कुछ करने के उपरांत भी एक दिन मृत्यु होनी ही होनी है। और ये मृत्यु हमें बिल्कुल खटकती है, कतई नहीं अच्छी लगती। इसका कारण क्या है? कभी माइंड पर थोड़ा बहुत हम विचार करने की सोचते, वजन डालते हैं तो कोई विकल्प नजर नहीं आता था, क्योंकि हम देखा करते थे कि जिनको हम भगवान मानते हैं वो भी मरे, श्री राम श्री कृष्ण, और उनकी मृत्यु देखी जाए तो आम व्यक्ति से भी गलत ढंग से हुई।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
बहन जी नमस्कार।
नमस्कार सर जी,
क्या नाम है आपका?
दमयंती है मेरा नाम।
बहन जी कहाँ से आए हैं आप?
मैं डेराबस्सी डिस्ट्रिक्ट मोहाली पंजाब से आई हूँ।
संत रामपाल जी महाराज से कब जुड़े?
मैं 24 अगस्त 2014 को परमात्मा की शरण में गई रामपाल जी महाराज की।
उससे पहले आप क्या साधना करते थे?
उससे पहले सर जी हम पितर पूजा करते थे और देवी देवताओं की पूजा करते थे। मेरे भगत जी हैं अब तो जो वो शिव जी की बहुत पूजा करते थे।
क्या लाभ मिला आपको उन साधनाओं को करने से?
उन साधनाओं के करने से हमें लाभ तो पता ही नहीं था लाभ क्या होते हैं, मगर हम बीमार भी बहुत रहते थे उनको करते करते, और हमारे पास पैसा भी, पैसे की भी तंगी थी।
संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में कैसे आए?
भगत जी एक प्राइवेट जॉब करते हैं फैक्ट्री में, तो उनकी फैक्ट्री में एक भगत जी आते हैं। वो उन भगत सिंह ने बताया मेरे हस्बैंड को कि आप सतलोक आश्रम बरवाड़ा चलो और वहाँ पे परमात्मा का अवतार आए हुए हैं संत रामपाल जी महाराज, वहाँ पे जाने से आपके दुख भी दूर हो जाएंगे और जो आपके मिसिज को दुख है और वहाँ पे जाने से आपको लाभ मिलेगा।
बहन जी देखिए, हमने कई लोगों से सुना है कि संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले कोई फीस वगैरह का प्रावधान है। क्या ये बात सही है कि आप लोगों से कोई फीस वगैरह ली गई वहाँ से?
नहीं सर जी, वहाँ पे कोई फीस नहीं ली जाती, वहाँ पे बिल्कुल निःशुल्क सारी सेवाएं हैं।
बहन जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ मिले?
वहाँ पे जाने के बाद संत जी रामपाल जी महाराज की शरण में जाने के बाद मेरे को बहुत बड़ा लाभ मिला, क्योंकि मुझे बहुत बड़ी बीमारी थी पहले। मुझे ऐसी बीमारी थी, मैं बहुत डॉक्टरों के पास घूम लिए थे हम। अम्बाला में एक डॉक्टर है, डॉक्टर रवि गर्ग, वो बहुत महंगे इलाज करते हैं और उनके पास मैंने दो ढाई साल इलाज करवाया तो मुझे कोई लाभ नहीं हुआ। परमात्मा की शरण के, रामपाल जी शरण की शरण में जाने के बाद हमें वहाँ से आराम मिला उस मेरी बीमारी में।
क्या बीमारी थी आपको?
मुझे बहुत बड़ी बड़ी हिचकियाँ आती थी और वो पड़ोस के घरों में सुनती थी, तब वो प्रॉब्लम होती थी मुझे, तो उसमें ऐसे होता था मेरा मुंह सूज जाता था, कई कई दिन मेरे से बेड बिस्तर से उठा नहीं जाता था।
क्या आपको जो समस्याएं थी, जो आपको बीमारी थी, क्या आपने किसी डॉक्टर को दिखाई थी पहले?
हाँ जी, वो डॉक्टर रवि गर्ग से मेरा इलाज चला था दो ढाई साल।
तो उनसे ठीक नहीं हुई?
नहीं, उनसे कोई आराम नहीं मिला मुझे।
संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने के बाद कैसे ठीक हो गई?
हम मैं परमात्मा की रामपाल जी महाराज की शरण में गई तो मेरे को वहाँ पे जैसे आश्रम में जाते ही हमें नामदान का वो मिला के नामदान ले लो, हमने फार्म भरा, नामदान लिया। नामदान लेने के बाद हमने भंडारा किया। भंडारा किया, मेरे को एकदम वहाँ पे खीर का भंडारा था उस दिन, मेरे को ऐसे हुआ जैसे अंदर से ना बहुत प्रॉब्लम थी मुझे कि ऐसे कोई निकाल रहा है उस चीज़ को पकड़ के, तो ऐसे करते हुए बहुत ज़्यादा वहीं पे मेरी तबीयत ख़राब हो गई और हम घर आए तो पंद्रह दिन तक मैं बिस्तर से नहीं उठी। तो परमात्मा ने आठ सितंबर की रात को मेरे साथ परमात्मा ने काल आया मुझे लेने, तो परमात्मा ने हम भगत जी उनकी उसमें पहले गए हुए थे परमात्मा की शरण में, तो काल आया मुझे लेने, मैं एकदम काल ने मुझे ऐसे अटैक किया, मेरे यहाँ से गर्दन दबोच दी। गर्दन दबोची तो परमात्मा ने भगत जी को आ, करा के खड़ा हो गया। वो खड़े हो गए, उन्होंने देखा कि ये तो एकदम बेहोश पड़ी है, मेरी आंखों में से पानी निकल रहा था और भगत जी ने मुझे, मेरे मुंह से एक आवाज़ निकली कि सतलोक का पानी। तो भगत जी ने मुझे सतलोक का पानी पिलाया। उसके बाद मेरे बच्चे भी दोनों उठ के बैठ के रोने लगे कि मम्मी को पता नहीं क्या हो गया। उसके बाद उन्होंने जल पिलाया मुझे, द, दो बार जल पिलाया, वो निकल गया साइड से। तो तीसरी बार जल पिलाया, जल नीचे चला गया मेरे। भगत जी ने और दोनों बच्चों ने वो पूरी माला करी परमात्मा जो हमें मंत्र देते हैं।
आप संत रामपाल जी महाराज को परमात्मा बोलते हैं।
हाँ जी, क्योंकि उन्होंने मुझे काल के बंधन से छुड़वाया। तो काल ने आके मुझे दबोच लिया, तो जो जल पिलाया परमात्मा संत रामपाल जी महाराज से जो देते हैं, उस जल के पिलाने से मेरे को होश आ गया, काल ने मुझे छोड़ दिया। तो उसके बाद मैं फिर परमात्मा ने अपने तरीके से मुझे उठाया, मैं, अ, मेरी आत्मा निकाली, मुझे लेके गए ऊपर, ब्रह्मा जी का लोक, विष्णु जी का लोक, शिव जी का लोक दिखाया। फिर ऊपर मैं त्रिकुटी पे पहुंच गई। परमात्मा संत रामपाल जी महाराज ऐसे त्रिकुटी पे बैठे हैं।
कैसा नज़ारा था ये जो आपने जो विचित्र नज़ारे देखे, कैसा लग रहा था आपको?
वहाँ पे जाके उन इनके लोक में जाके वहाँ बहुत गंदा हाल है, बहुत ज़्यादा, अ, इनकी सिचुएशन अपनी भी बहुत ख़राब है। तो हमें यही नहीं पता था मतलब कि परमात्मा है कौन। परमा-, तब वहाँ दिखाया इन्होंने, अ, परमात्मा ने हमें, संत रामपाल जी महाराज ने, कि मैं त्रिकुटी पे ऐसे बैठा हूँ। तब मुझे प-, हमें पता लगा कि इनके क्या हल हैं ब्रह्मा विष्णु महेश के, और परमात्मा कौन है, बर-, संत रामपाल जी महाराज क्या पावर है। उन्होंने, अ, त्रिकुटी पे दिखाया मुझे, त्रिकुटी पे बैठे परमात्मा, अ, संत रामपाल जी महाराज के रूप में। तो वहाँ पे मुझे परमात्मा संत रामपाल जी महाराज ने, मैं गई ऐसे मेरी बाजू पकड़ी, बाजू पकड़ते ही ये बाजू ऐसे बिल्कुल ऐसे आर पार हो गया परमात्मा गुरु जी का हाथ संत रामपाल जी महाराज का, और मेरा भी हाथ ऐसा है वहाँ पे कि आर पार हो जाता है, वहाँ पे हमारा ये शरीर नहीं है। तो गुरु जी ने कहा कि सुरता तू आ गई, तो ऐसे कहते ही गुरु जी ने मुझे अपनी गोदी में बिठा लिया, और मैं गुरु जी की गोदी में बैठते ही मैं बेड पे एकदम उठ के ही बैठ गई, जैसे परमात्मा ने अपने गोदी में वहीं बिठा लिया मुझे। ऐसे ये इतना बड़ा परमात्मा ने काल के लोक से छुटा के, काल के बंधन से छुटा के, और परमात्मा ने अपना असली रूप दिखाया मुझे।
आप संत रामपाल जी महाराज को बार-बार परमात्मा कहकर संबोधित करते हैं। यदि आप संत रामपाल जी महाराज जी को भगवान मानते हैं, उनके अंदर पावर है, आप मानते हैं कि वो जन्म मरण से छुड़वा देते हैं, आपके भयंकर से भयंकर रोग को ठीक कर देते हैं, आप क्या कहना चाहेंगे?
अ, ये काल की जो ले, ये जेल है, ये 21 ब्रह्मांड है, ये काल के हैं, और 21 ब्रह्मांड काल की जेल है। इस जेल के अंदर हम हैं, जो तत्वदर्शी संत जो आते हैं वो हमें इस जेल से छुड़वाने के लिए आते हैं, और वो तत्वदर्शी संत परमात्मा रामपाल जी महाराज हैं।
संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में जो भी जाते हैं, ज़्यादातर लोगों का कहना है कि उनकी शरण में जाने के बाद नशा छूट जाता है। आपके पति जब संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में गए तो क्या उन्होंने भी नशा करना छोड़ दिया?
नहीं जी, देखो गुरु जी की शरण में, संत रामपाल जी की शरण में जब हम गए, मेरे पति नशा नहीं करते थे। म-, गुरु जी की पहले ये हमारे ऊपर रजा है, हमारे घर में कोई ऐब नहीं था।
देखिए, संत रामपाल जी महाराज जी के बारे में ये भी कहा जाता है कि वो देवी देवताओं की पूजा करने से मना करते हैं, क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में?
सतगुरुदेव रामपाल जी महाराज देवी देवताओं की पूजा करने से मना नहीं करते, बल्कि वो हमें अपने शास्त्रों के अनुसार असली पूजा की विधि बताते हैं, असली हमें ज्ञान देते हैं कि ये पूजा ऐसे नहीं करनी, ऐसे करनी है, वो छुड़वाते नहीं हैं।
देखिए, आप एक महिलाएं हैं, निश्चित तौर पे आपने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले व्रत किए होंगे, आपने भी पितर पूजाएं की होंगी।
अब आप शायद पितर पूजा व्रत नहीं करते, क्यों, आखिर क्या कारण है?
देखो सर जी, हमने पितर पूजा बहुत की और तेईस चौबीस साल तक हम शाकुंभरी माता है एक त्रिलोकपुर में, हमारी कुलदेवी है, तो वहाँ भी हम बहुत जाते रहे। उसके बावजूद भी भगत, मेरे पति को भी इतनी बड़ी बीमारी थी, उनको भी ऐसे लगता था जैसे कोई मेरे प्राण निकाल देगा अभी, और मेरे को भी ये इतनी बड़ी बीमारी थी जिसका हमें इलाज नहीं मिला, हम बहुत भटके। तो हमें संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने के बाद ये इलाज मिला, तो हम व्रत और पितर पूजा क्यों करें।
संत रामपाल जी महाराज से अभी भी लाखों लोग जुड़ रहे हैं, कैसे, क्या प्रोसेस है यदि कोई श्रद्धालु उनसे नाम दीक्षा लेना चाहे तो, उनसे जुड़ना चाहे तो?
उनसे जुड़ने, परमात्मा संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने के एक तो परमा गुरु जी ने जगह जगह कोऑर्डिनेटर खोले हुए हैं और उन वहाँ पे नामदान ले सकते हैं, और सत्संग आता है उसके नीचे फ़ोन नंबर आते हैं दिए हुए, वहाँ पे एस एम एस कर सकते हैं। ज्ञान गंगा पुस्तक का भी लेने का वहाँ पे इंतजाम है, उसको ले सकते हैं और उन नंबरों पे आप कांटेक्ट करके नाम ले सकते हैं।
ऐसी आपको क्या बातें बताई, क्या उनके आदर्श हैं जो अन्य संतों में आपको नज़र नहीं आते? ऐसी क्या चीज़ें हैं जो संत रामपाल जी महाराज को अन्य संतों से अलग करती है?
संत रामपाल जी महाराज एक समाज सुधार में इतना बड़ा योगदान करते हैं। जो भगत, जो भाई इतने बीड़ी गुटखे पान शराब तम्बाकू खाते हैं, वो संत रामपाल जी महाराज की शरण में जाने से छूट जाते हैं और कैंसर तक की बीमारियां संत रामपाल जी महाराज की शरण में जाने से ठीक हो जाती हैं। और परमात्मा संत रामपाल जी महाराज शास्त्रों के अनुसार हमें भक्ति बताते हैं, गीता वेद पुराण इनके अनुसार भक्ति बताते हैं। तो वो भक्त, वो हम देखते हैं, पर गुरु जी हमें ऐसे टीवी पे ऐसे अक्सर दिखा दिखा के बताते हैं। और पढ़ा लिखा समाज है, हम पहले हमें शास्त्रों के बारे में पता नहीं था, संत गुरु सतगुरु रामपाल जी महाराज की शरण में आने के बाद हमें सारे शास्त्र पढ़ने आ गए, उनके परमात्मा ने मीनिंग बताए हमें, हमें वो पता लगा कि शास्त्र क्या है और हम आज तक क्या कर रहे थे। तो पर, संत रामपाल जी महाराज ने हमें असली विधि बताई परमा, परमात्मा को पाने की।
भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज से मेरी प्रार्थना यही है कि संत रामपाल जी महाराज की शरण में आओ और अपने दुख दूर करवाओ, अपना जन्म मरण का सबसे बड़ा जो रोग है उससे मुक्ति पाओ।
जी धन्यवाद।
सत साहिब।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।